हेलो गैस मैं प्रशान्त और आज इस न्यू वीडियो में हम बात करने वाले अपकमिंग स्पार्टफोन की डिटेल के बारे में एंड वो कब लोंच होंगी उनकी डेक के बारे में तो आज कर जो हमारा सबसे पहले स्मार्टफोन है वो ओपो की तरफ से जो है ओपो A54 एंड 19th April को लोंच होगा एंड अगर बात करें इसकी स्पेसिफिकेशन की तो इसमें हमें मीडेटक हीलियो P35 प्रोसेसर 6.51 पंच होल डिस्प्ले 13 मेगा पिक्सल का ट्रिपल एर कैमरा एंड 16 मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा इसके लाब बात करें बैटरी की तो 5000 एमेज की अगले दिन याने की 20 मार्च को लोंच होगा अगर बात करें इसकी स्पेसिफिकेशन की तो इसमें हमें स्नैप ड्रैगन 480 प्रोसेसर 6.5 इंच फुलस्टी प्लस डिस्प्ले विन 98 रिफ्रेश्ट इसके लाब बात करें बैटरी की तो इसी स्मार्ट फोन में 5000 एमेज की ब मिलेगा तो नेक्स्ट फोन है हमारा मोटरोला की तरफ से जो है मोटो जी सिक्स्टी एंड यह काफी इंट्रस्टिंग फोन है इस स्पेसिफिकेशन है वो भी काफी अच्छी है एंड यह 20 अपरेल को लॉंच होगा एंड इसकी सेल फिलिप कार पर एविलेबल होगी अगर बात करें इसकी स्पेसिफिकेशन की तो इसमें हमें Snapdragon 732G प्रोसेसर 6.8 इंच HDR10 सपोर्ट डिस्प्ले विद 128C रिफ्रेश रेट इसके अलावा रियर में 108 मेगापिक्सल ट्रिपल एर कैमरा सेट अप विद 32 मेगापिक्सल फ्रेंट कैमरा अगर बात करें बैटरी की तो 6000 1000 एमेज की बैटरी मिलेगी एंड ये फोन अंडुड लेंट पर बेस्ट होगा वो लिस्ट में हमारा नेक्स्ट फोन भी है मोटो की तरफ से जो सेम डियानी की बीस तारिक कोई लॉंच होगा वो है मोटो का जीफोर्टी फ्यूजन एंड इसमें हमें Snapdragon 732G प्रोसेसर 6.8 इ स्मार्टफोन Realme 8 5G एंड इसको लेकर Realme की साइट पर पेज भी लाइव हो गया है एंड ये 22 अपर अलकॉल लॉंच होगा एंड अगर बात करें इसकी स्पेसिफिकेशन की तो इसमें हमें MediaTek Diamond City 700 प्रोसेसर में लेगा 6.5 इंच Full HD Plus डिस्प्ले में लेगी भी 98 सी फ्रेश्ट इसके लावा इसमें हमें 8GB RAM मिलेगी एंड अगर बात करें स्टोरेज की तो वो होगी 128GB और 256GB स्टोरेज इसके लावा इसमें 48MP का ट्रिपल यर कैमरा सेट अप में लेगा विद 8MP फ् तो नेक्स्ट हमारा स्मार्टफोन है आलक्यू की तरफ से जैसे क्या अगर मेरी टेक न्यूस फोलो करते तो आपको पता होगा कि आलक्यू की 7 सेरीज लॉंच होने वाले इसके अब ओफिशली डेट भी आ गई है जो है 26 अप्रेल इसमें हमें Snapdragon 888 प्रोसेसर मिलेगा 6.62 इ वैटरी की तो वह होगी 4000 इमेज की वैटरी विद 66 वर्ट फास्याजिंग सपोर्ट तो नेक्स्ट हमारा स्मार्टफोन है सैमसंग की तरफ से जिसको लेकर सैमसंग काफी दोनों से टीस कर रहा है एंड इंडिस्टिंग बात यह है कि यह काफी अग्रैसिव प्रैस पर लॉ दोनी खति गी एंड अगर बात करें कैमरा की तो ओगा 64 मेगापेक्सल का ट्रीर कैमरा साइट अप एड इगर बात करें बैटरी की तो ओगी 6000 इमेज की बैटरी 25 वोट वास्याजिंग सपोर्ट तो नेक्स्ट हमारा स्मार्टफोन है पोगो की तरफ से जो है पोको 3 Pro and this Redmi Note 10 5G होने वाला है जिसको Xiaomi rebrand करके POCO के नाम से लाँच करेंगा अगर बात करेंगा इसकी स्पैसिफिक्शन की तो इसमें हमें Diamond City 700 प्रोसेसर 6.5 इंच Full HD Plus IPS LCD डिस्प्ले विद 90 Hz रफ्रेस्ट रेट इसके लाभा बात करें कैमरा की तो होगा 48MP का 8MP सेलफी कैमरा एंड गर बात करें बैटरी की तो वोगी 5000 mAh की बैटरी विद 18W फास्ट जाजिंग सपोर्ट तो ये थे वो स्मार्टफोन जो इस मंत लौंच होंगी तो आपको वीडियो कैसे लेगा है मैं कमेंट करके ज़रू बता हैं और आप कौन सा फोन लेने का प्लान कर रहे हैं वो भी आमें कमेंट करके ज़रू बता हैं और मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में कर दो